Lineage O S twenty one point zero का न्यू अपडेट आया हुआ है Redmi Note four के लिए और इस अपडेट में हमें थोड़े बहुत चेंजेस मिल जाते हैं, लेकिन हाँ कुछ ज़्यादातर चीज़ें यहाँ पे जो मेन मेन चीज़ें थी वो रिमूव्ड ही हुई हैं, उनके बारे में भी बताऊंगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को फिर लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। बाकी इंस्टॉलेशन आपको डिस्क्रिप्शन पे जो दिया हुआ है पहले वाला वही सेम मेथड रहेगा, रिकमेंडेड रिकवरी बस आपको यूज़ करना है। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। अबाउट फ़ोन के अंदर पहले बैटरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे था जिसको रिमूव कर दिया गया यहाँ पे, बट बैटरी सेटिंग में बैटरी हेल्थ आपको मिल जाएगा। एंड यहाँ पे Lineage O S twenty one point zero का ये जो है official Android fourteen Q P R one based ROM है। सिक्योरिटी पैच अपडेट कर दिया गया जनवरी दो हज़ार चौबीस का, वेंडर को भी दिसंबर दो हज़ार तेईस का अपडेट किया गया, पहले जुलाई दो हज़ार तेईस था। एंड यहाँ पे कर्नल जो है सेम है, अपडेट नहीं किया गया, तो सेम वर्जन के साथ हमें यहाँ पे मिल जाता है। और इसके अंदर क्यू एस पैनल में वैसे एनिमेशन लैग नॉर्मल में जो है काफ़ी लाइट काफ़ी हल्का रहता है, कोई हैवी लैग बिल्कुल भी ऐसे नॉर्मली में नहीं मिलता है, तो ये चीज़ अच्छा है। बाकी टाइल्स तो कोई भी न्यू नहीं है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग सेम है और स्क्रीन रिकॉर्डिंग की वजह से थोड़ा सा लैग होता है। एंड यहाँ पे वॉल्यूम पैनल सेम रहेगा। ऐप ओपनिंग एनिमेशन ये भी जो है आपको अच्छा मिल जाएगा और अच्छे तरीके से ओपन हो रहा है, खासकर एनिमेशन ऐप ओपनिंग में आपको अच्छा मिल जाता है, कोई ऐसा हैवी लैग बिल्कुल भी नहीं मिलता है, तो ये चीज़ आपका सही है। और अब बात करते हैं यहाँ पे थोड़ा सा हम यहाँ पे इसके कैमरे के बारे में, तो अपर्चर का कैमरा मिलेगा, बाकी जी के मैनुअली इंस्टॉल कर लेना। ऑडियो इफेक्ट्स मिल जाता है, एफ एम है, गैलरी नॉर्मल आती है, बट गूगल फोटो इंस्टॉल करने के बाद भी आपको कोई भी अनलिमिटेड स्टोरेज यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। एंड ओके गूगल इसका आपको बग मिलेगा यहाँ पे। अब यहाँ पे रिमूव्ड की अगर बात करें तो यहाँ पे गेम स्पेस था जो कि अभी इस अपडेट के अंदर रिमूव्ड हो चुका है, देखने को नहीं मिलता, तो रिमूव हो चुका है गेम स्पेस। प्ले स्टोर हमारा सर्टिफाइड आता है, सेफ्टी नेट बिल्कुल पास है, तो बैंकिंग ऐप आप आराम से यूज़ कर पाओगे। एंड वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर भी पहले थोड़ा ज़्यादा लोड लेता जब हम इस पर आते थे, आप देख सकते हो बिल्कुल रिफ्रेश हो जा रहा है काफ़ी फास्ट, तो ये चीज़ अच्छा हो रहा है यहाँ पे, पहले से थोड़ा बेटर हो रहा है। बट यहाँ पे सेटिंग में कहीं पे कोई चेंज नहीं है, इसके अंदर में सारी चीज़ें पहले वाली ही देखने को मिल जाती है। वॉलपेपर डिस्क्रिप्शन पर उसे मिल जाएगा आपको। कॉलिंग के अंदर कैरियर वीडियो कॉल का आपको बग इसके अंदर मिलेगा। और यहाँ पे जो हमारा प्रॉक्सिमिटी सेंसर है वो अच्छे तरीके से काम करता है और कॉल रिकॉर्डिंग भी यहाँ पे ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग है, कोई दिक्कत नहीं, अच्छे तरीके से वर्किंग है। ब्लूटूथ डिवाइस भी मीडिया एंड कॉलिंग दोनों के अंदर आप यूज़ कर पाओगे। और अब बैटरी की अगर बात करें तो two hour fifty percent brightness पे वीडियो प्ले करने के बाद एटी फोर परसेंट मिला है, पिछले में एटी सेवन परसेंट था, थोड़ी सी बैटरी पिछले से कम है। बाकी बैटरी यूजेस भी आप देखोगे तो यहाँ पे वन आवर थर्टीन मिनट सिर्फ ऐड हुआ, जबकि टू our play किया था। एंड यहाँ पे चार्जिंग में फोर्टी फाइव परसेंट चार्ज करने में one hour forty two minute के करीब का टाइम यहाँ पे लगा है फोर्टी फाइव परसेंट चार्ज करने में लास्ट का।
AnTuTu score one lakh sixty seven thousand मिला है, पिछले में जो है one lakh eighty one thousand था, जो कि सिमिलर है, इतने में ज़्यादा कुछ खास फर्क यानी कि नहीं मानते। बाकी यहाँ पे सेटिंग में नेटवर्क एंड इंटरनेट में जाते हो तो यहाँ पे हॉटस्पॉट हमारा बिल्कुल काम कर रहा है, इसके अंदर में कोई दिक्कत नहीं। प्राइवेट डी एन एस सब आपको पहले की तरह मिल जाएंगे। कनेक्टेड डिवाइसेस में उसे कास्ट का यूज़ अभी फिलहाल आप कर पाओगे इसके अंदर में। और ऐप्स की अगर बात करते हैं तो ऐप्स के अंदर यहाँ पे क्लोन्ड ऐप और गेम स्पेस यहाँ पे भी था, तो क्लोन्ड ऐप भी रिमूव हो चुका है। गेम स्पेस तो रिमूव हुआ है बट क्लोन्ड ऐप भी रिमूव हो चुका है। अनयूज्ड ऐप यहाँ पे मिलता है जो कि आपका कुछ भी शो नहीं करता इसके अंदर, बट क्लोन्ड ऐप रिमूव हो चुका है। एंड लॉन्चर की अगर बात करें तो लॉन्चर में ऐसा कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है, चेक किया बट जो भी था वो पहले वाला ही मिल रहा है, कुछ भी यहाँ पे चेंज आपको देखने को लॉन्चर के अंदर नहीं मिलता। But game space cloned app remove हो गया इस अपडेट में। बैटरी के अंदर यहाँ पे आपको नीचे आने के बाद देखने को मिलेगा इसके अंदर में बैटरी हेल्थ का, जिसमें साइकिल काउंट भी आपका यहाँ पे होता रहेगा। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे न्यू मिल जाती है। तो ये जो है बैटरी हेल्थ एक तरीके से हम बात करें तो ये न्यू है इसके अंदर में। और साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आते हो तो यहाँ पे आपको सिमिलर सी सेटिंग्स देखने को मिल जाएगी। एंड डायरेक्ट साउंड बिल्कुल वर्किंग है, इसके अंदर हमें ऐसा कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलता है। और डिस्प्ले की अगर बात करें तो डिस्प्ले भी ऑलमोस्ट सेम ही है, यहाँ पे भी मुझे ऐसा कोई चेंज नहीं मिला। सिर्फ एक ऑप्शन है इसके अंदर we are का था वो रिमूव हुआ है, बाकी तो ऐसा कुछ भी आपको चेंज यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। एंड सिक्योरिटी के अंदर आते हो तो सिक्योरिटी के अंदर भी सेटिंग्स हमारी सेम है, सिर्फ फिंगरप्रिंट मिलता है, फेस अनलॉक अभी नहीं मिलता। सेटिंग भी सेम है, तो हमारा फिंगरप्रिंट वैसे अच्छे तरीके से काम कर रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अच्छा रिस्पॉन्स आपको फास्ट बिल्कुल मिल जाएगा, बट फेस अनलॉक अभी ऐड नहीं हुआ इसके अंदर में। और मोर सिक्योरिटी के अंदर भी जाओगे तो यहाँ पे भी सिमिलर सेटिंग्स पहले वाली ही मिलेगी। और ये रोम जो है इनक्रिप्टेड आता है, इसको मैं डिक्रिप्ट किया हूँ, बाय डिफॉल्ट ये इनक्रिप्टेड आता है, बट यहाँ पे ऐसा कोई चेंज हमें देखने को नहीं मिलता। और नीचे बाहर भी यहाँ पे सेम ही है। सिस्टम के अंदर जाओगे तो बटन के अंदर आपको नेविगेशन बार मिल जाता है, तो यहाँ से इनेबल करोगे। उसके बाद जेस्चर में जाओगे तो जेस्चर के अंदर फिर आपको जो है नेविगेशन मोड आपको देखने को यहाँ पे मिलेगा, तो यहाँ से आप जेस्चर का यूज़ कर पाओगे और बटन का। हालांकि यहाँ पे क्या है कि आप एक, एक साथ में दोनों यूज़ नहीं कर सकते, बटन और जेस्चर को देख सकते हो। यहाँ पे इन डिस्प्ले जो बटन है जेस्चर है उसी को यूज़ कर पाओगे, बाहर फिर बटन का यूज़ नहीं कर पाओगे साथ में। तो ये थोड़ा सा यहाँ पे, बाकी तो आपको यहाँ पे चेंजेस नहीं मिलते इसके अंदर में भी। पावर मेन्यू ये सब रहेगा सेम है। और बाहर यहाँ पे चलते हैं तो इसके अंदर में आपका स्टेटस बार में सिस्टम आइकन्स के नीचे जस्ट एक फोर जी आइकन का ऑप्शन था वो रिमूव हुआ है सिर्फ यहाँ पे, बाकी सेम रहेगा। और सिस्टम आइकन के अंदर ही आपको वोल्ट आइकन मिलेगा। एंड जेस्चर के अंदर भी यहाँ पे आपको कोई चेंज नहीं मिलता, नीचे फिर अपडेटर दिया गया है। तो इतने ही चेंजेस हैं जो कि हमें इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। अब बात करें गेम को लेकर के, गेम स्पेस तो रिमूव हो चुका है तो कोई गेमिंग मोड नहीं मिलता। एंड ग्राफिक यहाँ पे स्मूथ पे हाई है, बैलेंस पे आपको मीडियम मिलेगा, उसके आगे अनलॉक्ड नहीं है। तो स्मूथ एंड हाई पे मैं यहाँ पे जो है गेम खेलने वाला हूँ। और गेमिंग की अगर बात करूँ तो गेमिंग आपको अच्छी नहीं मिलने वाली है। गेमिंग पहले भी अच्छा नहीं था फर्स्ट जब रिव्यू किया था, और अभी भी उतना अच्छा नहीं है। तो गेमिंग के मामले में आप भूल ही जाओ, बाकी नॉर्मल के लिए ठीक है, थोड़ा बहुत यहाँ पे इंप्रूवमेंट हो रहा है, एनिमेशन खासकर पहले से थोड़ा बहुत बेटर और हुआ है इसके अंदर में। बैटरी के मामले में थोड़ा सा मुझे यहाँ पे बैटरी पिछले अपडेट के मुकाबले थोड़ी सी कम मिली है पिछले अपडेट के मुकाबले, तो ये थोड़ा सा फ़र्क देखने को मिला है। बाकी तो ऐसा कोई अब फ़र्क यहाँ पे देखने को नहीं मिला, बस यहाँ पे जो मेन मेन चीज़ें थी वही रिमूव कर दिया गया। गेम स्पेस और क्लोन्ड ऐप जो कि काफ़ी लोग यूज़ करते थे और फिलहाल इसके अंदर अभी रिमूव है। तो मेरे हिसाब से जो है नेक्स्ट अपडेट या उसके बाद कुछ अपडेट के बाद शायद तक वो चीज़ें वापस देखने को मिल जाएगी, बट अभी तो रिमूव्ड हुई हैं इसके अंदर में। तो यही सारी चीज़ें थी जो कि हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है Lineage O S twenty one point zero के इस लेटेस्ट अपडेट में Redmi Note four के लिए। तो यही था आज की इस वीडियो में, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.